गती 120 सब परती मिनट डिक्टेशन सुरू होने में समय से से 5 सेकंड रेडी और स्टार्ट उपाद्यच महोदे बित मंतरी को देश की आर्थिक स्थिती और निर्धानता के संबंद में जितनी जानकारी प्राप्त होती है उतनी किसी अन्य मंतरी को संभव नहीं होती बजट ब बजट में IBI का ब्यावरा होता ही है लेकिन मुल रूप में देश की आर्थिक नीतियों में किस परकार का प्रिवर्तन हो तथा किस मार्ग पर वह देश को चलाना चाहते हैं सरकार का लच क्या है इन सब नीतियों का बजट में बीवरन होता है हमारे वित मंतरी चाहे जिस पद पर भी रहे हो चाहे वे मुख मंतरी रहे हो या केंदरिये सरकार में रहे हो उन्होंने सांदार काम किया जिस समय उन्होंने बजट प्रस्तूत किया उस समय देश को और विशेश रूप से गरीवों को उनसे बहुत सी असाएं थी देश में लगभग 6 लाख गौव है उनमें जो बेरुजगारी है गरीबी है उसके संबंद में देश की जनता को उनसे बड़ी असाय थी और जनता देखना चाहती थी कि इस अबसर पर सरकारी नीतियों के द्वारा देश को वे क्या मार्ग दरसन देना चाहते हैं इस द्रिश्टी से तीन महतपूर्ण बाते इस समय देश के सामने थी देश का आर्थिक विकास तेजी से हो अधिक लोगों को काम मिल सके और मुल्यों में अस्थिरता आए जहां तक इन तीन उद्देशियों का संबंद है हमने देखा कि उस और कुछ प्रियत्न हुए है विस विसेश रूप से गरीवी हटाओ के संबंद में इस देश में जो चर्चा चल रही है इस बजट में कुछ सीमा तक उसका उल्लेक मिलता है क्योंकि जितने भी परत्यच कर लगे हैं वे ज्यादातर धनी लोगों पर और विसेश रूप से सहर के लोगों पर लगाए गए हैं इस तरह से जो एक परकार की आर्थिक असमानता हमारे देश में चल रही है उसको दूर करने का परियत ने अवस्यक किया गया है लगवग पांच दसक पूर्व जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उसमें देश में जितने सरकारी करमचारी थे वे ऐसा समझ बैठे थे कि अब तक देश में जिस तरह से अंग्रेजों का प्रशासन चल रहा था उस तरह से काम नहीं चलेगा क्योंकि कॉंगरेस के जो नए लोग आये थे जो मंतरी बने थे वे लोग धन के मामले में त्यागी आदमी हैं धन से उनको मोह नहीं है लेकिन बाद में उन्होंने देखा कि हमारे मंतरी लोग भी उसी तरह से सांदार जीवन पसंद करने लग गए जिस तरह से अंग्रेज करते थें उपाध्यच महोदय तब उन लोगों को कुछ आसा हुई कि हम लोग भी उसी तरह चल सकते हैं जिस तरह से पहले चल रहे थे लेकिन अभी हाल में जो चुनाब के धनीकों के मन में बड़ा संदे पैदा हुआ कि इस चुनाब के बाद उनकी अस्थिती वैसी नहीं रहेगी जो अब तक चली आती रही है गरीबों और अमीरों के बीच में अब तक जो बहुत बड़ा अंतर चला आ रहा था उसको अब तेजी से दूर करने का प्रयत्न किया जाएगा श्रीमान मैं आपका बहुत ही अभारी हूँ जो आपने सदन में चालू वर्स के बजट पर अपने विचार प्रकट करने का अवसर दिया है मैं इस बजट का समर्थन करना चाहता हूँ स्रीमान मैं सबसे पहले अपने दल के नेता पधान मंतरी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ कि उनके नेतरित्व में देश में कॉंग्रेस दल को असपष्ट बहुमत मिला और इसके फलसरूप यहाँ पर केंदर में एक ऐसी सरकार का गठन हुआ जो की देश मे वास्तव में समाजवाद लाना चाहती है मैं वितमंतरी जी को इस बात के लिए बधाई देना चाहता हूँ कि लोकसभा के मद्यावधी चुनाव में जनता द्वारा कॉंग्रेस दल को जो आदेश दिया गया था उन्हें असमरन है और वह तन्मन धन से उसका पालन करना चा समाजिक और आर्थिक विसमता दूर करने का देश से गरीबी वेकारी और वेरुजगारी को हटाने का और देश के जो पिछड़े हुए हिस्से हैं उनका पूरा विकास करने का साथ ही साथ इस बात का भी आदेश था कि देश के अंदर इस परकार की समाजिक और आर्थिक व जनता सोसन से मुक्त हो सके शरीमान यह ठीक है कि देश में क्रिसी के छेत्र में पादन में बृधी हुई है परंतु इसके साथ ही साथ यह भी दिरिष्टी में रखना चाहिए कि लागत में भी पूरी बृधी हुई है इसके लिए आवस्यक है कि सिचाई के साधन बढ़ाए जाए और अधिक उन्नत वीजों का परियोग किया जाए आज क्रिसको को स्क्रिसी के यंत्र मिलने में बहुत कठनाई हो रही है जैसे छोटे-छोटे ट्रेक्टेरों का देश में बड़ा अभाव है उनके बनाने के लिए सिग्र नए करखाने खोले जाएं जिससे क्रिसको को जल्द से जल्द ट्रेक्टर मिल सके देश तभी प्रगती करेगा हमारा ऐसा विश्वास है स्टॉप